हेलो एंड welcome दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बढ़िया होंगे। फ़िलहाल आज के दिन जो मार्केट की मूवमेंट चल रही है और यह कैसे चल रही है इसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि अगर आप दो चार दिन से हमारे साथ जुड़े हुए हैं तो आपको पता ही होगा कि हमने पाँच तारीख को लगभग आपको कुछ एक लेवल प्रोवाइड करा दिए थे जहां से सपोर्ट और रेजिस्टेंस मेजर मिलने वाला था। जैसे कि हमने यहां पर बताया था कि चौवालीस छः सौ का जो राउंड लेवल है ये चौवालीस छः सौ का और चौवालीस दो सौ का, चौवालीस दो सौ का ये राउंड लेवल है जो यहाँ से मार्केट ने कुछ एक मूवमेंट दिखाया था। पाँच तारीख को हमने बताया था कि मार्केट वन वे मूव किया और यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया। रेजिस्टेंस लेने के बाद एक हैमर टाइप कैंडल बना, उसके बाद मार्केट अप ट्रेंड में गई। अब दोस्तों होता क्या है कि यहाँ पर मार्केट चौवालीस छः सौ पर एकदम बाहर एक साथ काफ़ी ज़्यादा आ चुके थे। यहाँ पर ये ये भी हो सकता है कि वो किसी का एसएल हिट करवाना चाहते हो तो वो बाद में एक लंबी स्पाइक देने के बाद आराम से नीचे आ जाते हैं, ताकि आप लोगों का जो जो लोग रिटेलर हैं उनका नुकसान हो जाए या फिर स्टॉप लॉस हिट हो जाए। हिट हो जाने के बाद चौवालीस छः सौ के लेवल से ही एकदम से मार्केट पलटी और पलटने के बाद कल का जो लो था, कल के कैंडल का जो लो था चौवालीस चार सौ का, वो चौवालीस चार सौ से मार्केट एकदम से बूम पकड़ा, ताकि यहीं से ही जो मेजर बाइंग आई वो मेजर बाइंग जो थी हमारी वो यहीं से इसी लेवल के आसपास से हमें दिखाई दी और यहीं से मार्केट ने अच्छा खासा एक करेक्शन पकड़ा। ये मार्केट का एनालिसिस था दोस्तों, जहां से हमने बैंक निफ्टी का आज के दिन बनाया है। और अब कल के दिन दोस्तों क्या हो सकता है इसके अंदर, तो चलिए थोड़ा सा डेली टाइम फ्रेम पर एनालिसिस कर लेते हैं। कल के दिन के बारे में अगर बात करें तो मार्केट अभी साइडवेज इसी जोन के अंदर चलती हुई नज़र आ रही है। चौवालीस आठ सौ और चौवालीस पैंतालीस हज़ार के इसी राउंड नंबर के साथ ही एक काफ़ी समय से चलती हुई आ रही है। जहां से मार्केट अगर यहां से निकलेगा तो एक रिटेस्ट होगा और रिटेस्ट होने के बाद हमें जो लेवल दिखाई देंगे वो होंगे पैंतालीस चार सौ के लेवल। और अगर यहीं से डाउन साइड गिरा तो सबसे पहले चौवालीस चौवालीस दो सौ का जो लेवल है वो हमें सबसे पहले दिखाई देगा। ये थी मार्केट की एनालिसिस वीडियो दोस्तों। और इसी के साथ साथ हम बात कर लेते हैं एचडीएफसी बैंक की, क्योंकि एचडीएफसी बैंक भी थोड़ा सा इसी के साथ ही चल रहा है। यहाँ से मार्केट ने 1560 का जो एक लेवल हमने आपको बताया था, 1560 से लेकर और 1600 तक का लेवल, ये इसी जोन के बीच में घूमता हुआ नज़र आ रहा है। रिटेस्ट होगा तो ये हमें 1650, 1640 तक के आसपास भी दिख सकता है या फिर 1670 के लेवल के आसपास भी हमें दिख सकता है। इसी तरीके से आप मार्केट में ट्रेड करिए, ट्रेड करना इजी है दोस्तों। चलिए मिलते हैं आपको कल की लाइव स्ट्रीम में। धन्यवाद दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही।